हेलो Vyas Sir, आप ये जो आपकी Vyas Academy है, इस संस्था के बारे में आप लोगों को क्या बताना चाहते हैं?
मेरा नाम भावेश Vyas है। M A B Ed master degree Sanskrit, Hindi and Gujarati से मैंने कंप्लीट की है। Twenty years last twenty years से मैं ये कोचिंग क्लास चला रहा हूँ पूरे Ahmedabad में। फिफ्टीन जैसी संस्था है, उनके साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ। अभी तक फोर्टी थाउजेंड students sanskrit, Hindi और gujarati पढ़ चुके हैं और फोर हंड्रेड सेवेंटी students को हमने अभी तक गिफ्ट सेलिब्रेशन में किया है, प्रोग्राम कार्यक्रम किया है। दूसरा, हमारे पास आठ या नौ लोगों की टीम है, जिसमें मैं भावेश Vyas, Vyas Sir से पूरे Ahmedabad या Gujarat में मुझे पहचानते हैं लैंग्वेज टीचर के लिए। दूसरे सर का नाम है Milan Sir, जो कॉलेज में लेक्चरर हैं। Mukund sir H B Kapadia school है Ahmedabad में, उनके सर है, sanskrit पढ़ाते हैं। मुकेश भाई गांधी बोर्ड के मॉनिटर हैं, जो सालों से बोर्ड में Paper Checking करते हैं। Mansi Ma'am Hindi and Gujarati पढ़ाते हैं, Aashna Ma'am Gujarati पढ़ाती हैं और दिव्या, Sanchi Ma'am और भी बहुत सारी टीम है, Mehak वगैरह, ये सब मेरे साथ जुड़े हुए हैं और हम पूरे टीम वर्क से पूरे Ahmedabad में काम कर रहे हैं। पंद्रह जैसी संस्था है जिनसे हम जुड़े हुए हैं। ज़्यादातर बच्चे मैथ्स, साइंस, इंग्लिश, एसएस में ही टाइम देते हैं, हमारे सब्जेक्ट में ज़्यादातर टाइम दे नहीं पा रहे हैं। पर तेईस साल का अनुभव के साथ मैं कह सकता हूँ कि बच्चों की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है ग्रामर एंड writing skill. और writing skill में थर्टी सिक्स या थर्टी एट मार्क्स का है स्टैंडर्ड 9th, 10th और 12th में। और जो ग्रामर पोर्शन है वो sanskrit में थर्टी टू, थर्टी फोर मार्क्स का ग्रामर का टॉपिक होते हैं, gujarati में ट्वेंटी टू मार्क्स का ग्रामर आता है। तो इस तरह से ग्रामर और writing skill बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बच्चे इतना टाइम नहीं दे पा रहे इन सब्जेक्ट के लिए, इसलिए हम पहली बार Vyas Academy के द्वारा हम फर्स्ट टाइम ये स्टूडियो जो लॉन्च कर रहे हैं, उसमें हमारा उद्देश्य ये है कि जितने भी चैप्टर हैं उनके जो translation है, उनके जो long answer, one line, two line जो है, उनकी जो poem की समरी है, वो हम एक्सप्लेन करेंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे। क्योंकि हमारे sanskrit में लिखा है दृश्यम श्रव्यम अध्ययनम अध्यापनम च लेखनम, मतलब दृश्य यानी देखना, श्रव्यम माने सुनना, और अध्ययनम अध्यापनम मतलब खुद पढ़ना और दूसरों को पढ़ाना, ये मेथड से बच्चा जाएगा, यानी खुद पहले सुनेगा। पढ़ने में बच्चों को बहुत परेशानी आ रही है, थोड़ा बोर्डम भी जैसा लग रहा है उनको, इसलिए हमारा प्रयास ये है कि जो भी डाइजेस्ट हो या जो भी हमारे संस्कृत गुजराती हिंदी की जो नोट्स हैं वो हम बच्चों को देंगे और वो नोट्स के आधार पर बच्चे पेपर में, बोर्ड के पेपर में लिखेंगे। हमारा प्रयास ये है कि हम रिकॉर्डिंग करके उनको भेजेंगे और वही रिकॉर्डिंग बच्चा अपनी नोटबुक में देखेगा तो सुनेगा, देखेगा और उसका रिवीजन भी हो जाएगा। वही बच्चा क्लास में आके लाइव परफॉर्मेंस करेगा, सबको एक्सप्लेन भी करेगा और उसके बाद ten time reading is equal to one time writing. दस बार पढ़ने से जो याद नहीं रहता है वो एक बार लिखने से याद रह जाता है। उसी तरह से हमारा प्रयास ये है कि संस्कृत गुजराती हिंदी सब्जेक्ट बच्चा क्लास दरमियान आए वहीं के वहीं उसको प्रिपरेशन हो जाए, ये मेरा प्रामाणिक प्रयास है। इस तरह से हम पूरा टीम वर्क से काम कर रहे हैं पंद्रह जैसी संस्था में। दूसरी बात कि बोर्ड में अभी तक बच्चों को 14 students को 100 में आउट ऑफ 100 संस्कृत में आए हैं, गुजराती में 3 students को 97 मार्क्स आए हैं, एक cbse के बच्चे को 98 मार्क्स आए हैं और बाकी 470 हमने गिफ्ट दिए हैं, उसमें थ्री टू व्हीलर्स और स्पोर्ट्स साइकिल, दो स्पोर्ट्स साइकिल, 108 school बैग, 200 ज़्यादा दो सौ से ज़्यादा स्मार्ट वॉच या फास्टैग की वॉच हमने दिए और बाकी सब बच्चों को school बैग भी दिए। तो इस तरह से हमने अभी तक एंकरेज ऑफ languages के लिए हमारी संस्था ये काम कर रही है, यानी Vyas Academy ये काम कर रही है सालों से। अब हमारा प्रयास ये है कि हम सोशल मीडिया और यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं, जिसमें बच्चों को इजी गोइंग पूरे चैप्टर के घर पे पढ़ना हो, रिवीजन करना हो, बैकअप लेना हो, ऑफलाइन तो ये सारे चैप्टर चलने वाले हैं, लेकिन फिर भी उनको वापस समझना हो तो CBSE एंड gujarat board के लिए हम ये सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं। आज से ये दशहरा के बाद हमने कार्यक्रम स्टार्ट किया है। तो इसके लिए आप दूसरी और संस्था है जो गुजरात में हमारी इंक्वायरी जो मणिनगर से, गांधीनगर से, शाहीबाग से और सूरत और बड़ौदा से भी आ रही है। अब हमारा प्रयास ये है कि जिन बच्चों को या जितने भी संस्थाएं गुजरात में कोचिंग क्लास चला रही है उन सबको मैं इनवाइट करना चाहता हूँ कि लैंग्वेज के लिए हम का हमारा संपर्क करें, ताकि हम आपको संस्कृत, हिंदी, गुजराती का मटेरियल है, उसका ग्रामर है, उसके पैम्पलेट्स वगैरह, उनकी जो एग्ज़ाम सिस्टम वहाँ से भी हम एग्ज़ाम ले सकते हैं। और पीडीएफ के द्वारा हम प्रिंटर में वो प्रिंट निकाल के चेकिंग करके आपको वापस प्रॉपर बोर्ड में किस तरह से चेकिंग होता है उस मेथड से हम चेक करके आपको मार्क्स भी आ, दे देंगे, जिसकी वजह से बच्चा कहाँ पर है वो उसको महसूस हो जाएगा। और राइटिंग इम्प्रूवमेंट के कोर्स भी हम स्टार्ट कर रहे हैं इस साल से। तो ये सब एक्टिविटीज़ सालों से चल रही है और इस तरह से आ, ये एकेडमी पर फर्स्ट टाइम स्टूडियो में से ये online lectures and offline lectures भी प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि बच्चे का वीक में थ्री डेज टाइम देना इम्पॉसिबल है, इसलिए हम वीक में एक ही दिन बुलाएंगे और टू आवर्स के लिए बुलाएंगे। उसमें exam, grammar, writing skill complete हो जाएगी, ताकि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा वो लिखे, राइटिंग की प्रैक्टिस करे। और जो पेरेंट्स की जो परेशानी है कि बच्चा संस्कृत, हिंदी, गुजराती को टच भी नहीं कर रहा है, वो लिखता भी नहीं है, उसको क्रिएटिविटी नहीं है, वो सोच नहीं सकता है, तो उसकी वजह से हम आज writing skill, compo, report writing, विचार विस्तार, कॉम्प्रिहेंशन, अनसीन poem, मुहावरे, कहावत एवं।